मिठाई हम सभी को बहुत पसंद होती है। उनमें से एक मिठाई ऐसी है जो कि सभी को पसंद आती है। आज मैं आपके साथ एक ऐसी ही स्पेशल Coconut Barfi की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसे बनाने के लिए ना घी, ना चाशनी, ना हम मावे का यूज करेंगे। सिर्फ हम इसे तीन चीजों से झटपट और स्वादिष्ट बनाकर तैयार करेंगे। नमस्कार, मैं अनुराधा दुबे momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इस बर्फी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है तीन कप नारियल का बुरादा और इस तरीके का नारियल का बुरादा किसी भी सुपरमार्केट या किराने की दुकान में बड़ी आसानी से मिल जाता है। बुरादे को इस पैन में डालकर हम इसे धीमी आंच पर अच्छी तरीके से भूनेंगे। आप इसे इस तरीके से भूनते समय गैस का फ्लेम मीडियम रखें। इसे हमें बहुत ज़्यादा भूनकर इसका कलर चेंज नहीं करना है। जैसे ये हल्का सा भून जाएगा वैसे ही हम बाकी के सामान इसमें मिलाना शुरू करेंगे। तो धीमी आंच पर भूनते हुए इसे मुझे दो मिनट हो चुके हैं। जिस कप से हमने नारियल के बुरादे का मेजरमेंट लिया था उसी कप से हम इसमें डालेंगे दो कप चीनी। अगर आप इसे मेजरमेंट से देखेंगे तो ये करीब 250 ग्राम यानी कि पाव किलो है। चीनी आप अपने मिठास के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी हमारी अच्छी तरह से गल जाए तो इसके लिए हम इसमें डालेंगे आधा कप दूध। अगर ज़रूरत पड़े तो हम इसमें थोड़ा सा दूध और डालेंगे, नहीं तो हम इसे इसी तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। दूध को डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो चीनी हमारी अच्छी तरीके से पिघली नहीं है तो इसके लिए हम इसमें आधा कप दूध और डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसमें पूरे एक कप दूध का यूज किया है। दूध डालने के बाद हम इसे लगातार चलाते रहेंगे जब तक कि हमारा डो अच्छी तरीके से कढ़ाई ना छोड़ने लगे। तो यहाँ पे त्योहारों के मौसम में जब आपको कुछ झटपट बनाना हो तो इस तरीके की मिठाई आप घर पर ट्राई कर सकते हैं। आप इस मिठाई को बनाकर रखें, आप इसे व्रत में भी खा सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो हमारा मिक्सचर है वो धीरे-धीरे कढ़ाई को छोड़ने लगा है। इसका टेक्सचर और भी ज़्यादा सॉफ्ट और हलवाई जैसे बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच क्रीम। आप अगर चाहें तो तीन से चार बड़े चम्मच इसमें घर की मलाई का भी यूज कर सकते हैं। इसे डालने से जो हमारी बर्फी का टेक्सचर है वो बहुत ज़्यादा क्रीमी और व्हाइट होगा। तो इसे डालने के बाद हम इसे दो मिनट तक और पकाएंगे। ये भी डालना पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। आप अगर चाहें तो इस समय इसमें दो सौ ग्राम मावे का भी यूज कर सकते हैं और अगर आपके पास मिल्क पाउडर है तो आप यहाँ पे तीन से चार बड़े चम्मच मिल्क पाउडर का भी यूज कर सकते हैं। तो डो हमारा बिल्कुल पैन को छोड़ने लगा है। अब हम इसमें बिल्कुल हलवाई जैसा फ्लेवर देने के लिए इसमें हम डालेंगे दो से तीन बूंद केवड़ा एसेंस। अगर आपके पास केवड़ा एसेंस नहीं है तो आप यहाँ पे रोज एसेंस या इलायची पाउडर का भी यूज कर सकते हैं। इसे डालने के बाद हम इसे थोड़ा सा और मिक्स कर लेंगे जब तक कि हमारा मिक्सचर खुद से ऑयल ना रिलीज करने लगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर हल्का हल्का सा ऑयल रिलीज होने लगा है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो थोड़ा सा मिक्सचर अपने हाथों पर लेकर देखेंगे कि इसकी कंसिस्टेंसी जमने लायक है या नहीं।
तो ये देखिए इसका गोला बन रहा है, तो समझ जाइए कि इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इस डो को एक प्लेट या थाली में अच्छी तरीके से जमा लेंगे। तो इस तरीके से हम इसे बर्फी की प्लेट में अच्छी तरीके से फैला देंगे। बर्फी की थिकनेस आप अपने हिसाब से मोटी या पतली रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधे ट्रे में इसे अच्छी तरीके से फैला लिया है। तो अब हम इसे 20 मिनट इसी तरीके से छोड़ देंगे, क्योंकि ये बर्फी बहुत ही जल्दी जमकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पे इसे जमाए हुए मुझे 20 मिनट हो चुका है। तो बर्फी हमारी परफेक्ट जम चुकी है, तो इसके ऊपर हम कट लगा देंगे। तो यहाँ पे बर्फी को भी आप अपने मनपसंद के किसी भी शेप में काट सकते हैं। तो ये देखिए आपको काटने से ही लग रहा होगा कि जो हमारी बर्फी है कितनी नरम और मुलायम जमकर तैयार हुई है। बहुत ही नरम और मुलायम, मुंह में डालते ही घुल जाए ऐसी तैयार हुई है हमारी नारियल की बर्फी। तो यहाँ पे मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ कि कितनी नरम और मुलायम बनकर तैयार हुई हमारी Coconut Barfi. और ये Coconut Barfi बहुत ही टेस्टी और झटपट बनकर तैयार हो जाती है। आप इसे एक बार बनाकर महीने भर तक खा सकते हैं, बिल्कुल खराब नहीं होती है। और बहुत ही कम समय, सामान और बहुत ही कम मेहनत में हम इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसी तरीके से आप इन त्योहारों पर इस नई नई रेसिपी को ट्राई करें और अपने परिवार के साथ इसे एंजॉय करें।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।